हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? तो एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है uttar pathshala में। तो आज हम बात करेंगे दोस्तों टू द पॉइंट कुंभ मेले के बारे में, जो कि करंट इशू की वजह से बहुत ज़्यादा चर्चा में है। जैसा कि इसके ऊपर बात भी की गई, प्राइम मिनिस्टर की ओर से भी बयान आता है कुंभ के ऊपर, सांकेतिक कुंभ की बात जो करी करी जा रही है अभी उसके ऊपर, और कोविड नाइन्टीन के दौरान जो है कुंभ के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा जो है बातें उठ कर के सामने आई हैं। तो मे पॉसिबल कि इससे आपका कोई प्रश्न जो है वो बन जाए। काफ़ी ज़्यादा आपको इसके बारे में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको एक एवरेज नॉलेज जो है वो कुंभ के बारे में होनी चाहिए। क्यों होता है, कब होता है, कैसे होता है, क्या मतलब है, शाही स्नान कब होते हैं और क्या होते हैं अखाड़े वगैरह, थोड़ा बहुत आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। क्योंकि जो आर्ट एंड कल्चर के अंदर रिलीजियस पोर्शन आता है वहाँ से आप देख रहे हैं लगातार जो है प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और किसी भी एग्ज़ाम में अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं और ख़ासकर आप uttarakhand के अंदर अगर मेंस की तैयारी कर रहे हैं पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर, तो फिर तो आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इस बार का जो इशू है वह थोड़ा सा अलग भी है कोविड नाइन्टीन की वजह से। और दूसरा कुंभ की बात हो और ऐसे में haridwar की बात होना बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो haridwar जो है इस बार काफ़ी ज़्यादा चर्चा में भी है इसी वजह से। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। और उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपको अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, और उसके बाद आपको उसके सामने बना जो बेल आइकन है उसमें ऑल नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन आएगा उसे भी ऑन कर लेना है, ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और जल्दी से जल्दी दोस्तों आपको फाइव के जो हैं वो हमारे सब्सक्राइबर्स पूरे करने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। आज की जो वीडियो है हमारी वो होगी कुंभ मेले के ऊपर। चलिए शुरू करते हैं। तो अगर सबसे पहले बात करी जाए तो कुंभ मेले की, तो ये इतना कौन सा फेमस मेला है जिसकी वजह से इस पर इतनी चर्चा की जा रही है। आपको पता होना चाहिए कि यह विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक मेला है दोस्तों, और भारत में मनाया जाता है, ये आपको पता है। और विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक मेला है, करोड़ों की संख्या में जो है वो लोग यहाँ आते हैं। और सबसे पहला जो है आपसे कुंभ का मतलब होता क्या है, वैसे आपको पता होगा कुंभ का मतलब होता है घड़े वगैरह से या कोई सुराही, घड़ा, जो ऐसा कलश जिसे आप कह सकते हैं, उसका मतलब होता है कुंभ। अब ये जो कुंभ है ये एक तरीके से अमरता या अमृत से रिलेटेड है दोस्तों। अमृत जो है एक ऐसा पेय जिसको पीने से मृत्यु नहीं होती है, उससे संबंधित जो है ये आपका कुंभ का पर्व है, अमृत से संबंधित है। और बहुत पौराणिक काल से जो है कुंभ के बारे में हम देखते आ रहे हैं, कुंभ के बारे में पढ़ते आ रहे हैं। काफ़ी पुराने जो हैं हमारे धर्म ग्रंथ, वैदिक ग्रंथ, उनमें भी इसका वर्णन मिलता है। और बहुत से इतिहासकार जो हैं वह भी ये बात मानते हैं कि कुंभ काफ़ी पौराणिक मेला रहा है। उसके बारे में भी हम आगे देखेंगे। तो अगर मेले की बात करें तो मेले का मतलब होता है किसी एक स्थान पर मिलना जुलना, एकजुट होना, ये सब कुछ। अब ये जो शब्द है दोस्तों, इसका वर्णन जो है ऋग्वेद में भी आता है और पुराने जो अपने धर्म ग्रंथ हैं उनमें भी आता है। कहने का मतलब जो अपना मेला है ये वर्तमान समय का सब्जेक्ट नहीं है, अभी का कोई विषय नहीं है, ये बहुत पुराना सब्जेक्ट है, अपने ऋग्वेद का समय का विषय है। इसका मतलब होता है कि एक तरीके से मिलन या फिर जो अमृत्व की प्राप्ति के लिए हो, या कि एक ऐसा मिलन जो अमर हो जाए, जिसके लिए हम अमर हो सकें, जिससे ऐसा एक मिलन कुंभ है। तो इस प्रकार की एक परिभाषा आप सामान्यतः समझ सकते हैं कुंभ के बारे में। अगर इसकी बात करें तो हिंदू धर्म ग्रंथ जो हैं उनके हिसाब से हिंदू जो लोग हैं उनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व है। अब अगर आप हिंदुओं की भी बात करेंगे तो वैष्णव हैं, शैव हैं, शाक्त स्मार्त हैं, ऐसे बहुत सारे समुदाय जो हैं वो इसके अंदर आते हैं हिंदू समुदाय के अंदर। उसमें भी अगर आप देखेंगे तो कुंभ काफ़ी बार इनके बीच सांप्रदायिक संघर्ष का भी जो है साक्षी रहा है दोस्तों। आगे वीडियो में आप देखेंगे कि जो शैव और वैष्णव संप्रदाय हैं उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा बार कुंभ के अंदर ही हमें बहुत बार कलह देखने के लिए मिले हैं। उसके बारे में भी हम देखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है इस विषय में। तो हिंदुओं का जो है एक बहुत महत्वपूर्ण त्यौहार है, एक बहुत महत्वपूर्ण पर्व है कुंभ। करोड़ों की संख्या में यहाँ श्रद्धालु आते हैं और यहाँ स्नान करते हैं। अब देखिए भारत के अंदर चार स्थानों पर ये होता है, तो ये आपको याद रखना है कि ये चार स्थानों पर होता है। एक तो आपका prayagraj के अंदर होता है, एक आपका haridwar के अंदर होता है, एक आपका ujjain के अंदर होता है और एक आपका nasik के अंदर होता है। ये आपको याद रखना है, प्रयाग, haridwar, ujjain और nasik, ये जो हैं ये इलाके हैं जहाँ कुंभ मनाया जाता है, जहाँ कुंभ होता है। इसके अलावा कुंभ और कहीं नहीं होगा दोस्तों। ये चार जगहें हैं, ये चार स्थान हैं जहाँ कुंभ मनाया जाता है। और कुंभ मनाने का समय होता है हर बारह वर्ष के बाद, यानी कि एक बारह वर्ष बाद अगला कुंभ आएगा, उसके बारह वर्ष बाद अगला कुंभ आएगा। जैसे आज haridwar में कुंभ है तो आज से बारह साल बाद haridwar में दूसरा कुंभ होगा। सिमिलरली आज अगर nasik में कुंभ है तो आज से बारह साल बाद nasik में भी कुंभ होगा। ये कभी क्लैश नहीं करते हैं दोस्तों, एक ही बार में दो जगह कुंभ ऐसा नहीं होता है। तो बारह बारह साल में जो है कुंभ होते हैं और बारह का बीच में अगर आप गैप कर लें, आधा आधा कर लें, तो छः साल में एक अर्ध कुंभ का भी आयोजन किया जाता है। जैसे कि 2013 की बात करें तो 2013 का जो कुंभ है वह prayagraj के अंदर हुआ था आपका। ऐसे ही 2019 में उसके बाद यहाँ अर्ध कुंभ का आयोजन हुआ था। समझ रहे हैं आप, 2013 का कुंभ हुआ, छः जोड़ दीजिए तो ये हो गया 2019। यहाँ जो है उसका अर्ध कुंभ आपको देखने के लिए मिला prayagraj के अंदर दोस्तों। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों तो इन लोकेशंस को एक बार आप देख लेंगे। ये है आपका haridwar, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका haridwar है। haridwar के अलावा बात की जाए दोस्तों तो ये आपका prayagraj है, पहले Allahabad के नाम से जाना जाता था। इसके अलावा अगर आप यहाँ देखें तो ये आपका ujjain, ये आपका nasik. तो इनसे आपके प्रश्न बनने की संभावनाएं हैं दोस्तों। पहली बात करते हैं haridwar, तो ये आपका आता है uttarakhand के अंदर, गंगा नदी के किनारे है दोस्तों। haridwar वो जगह है जहाँ गंगा नदी प्लेन या मैदानी एरियाओं में प्रवेश करती है। इसके बारे में आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। haridwar uttarakhand के अंदर है दोस्तों। अभी वर्तमान में यहीं कुंभ लगा हुआ है, haridwar में ही कुंभ चल रहा है महाकुंभ, और ये जो है आपका गंगा नदी के किनारे है।
दूसरी लोकेशन की बात करें दोस्तों तो prayagraj, यानी कि जिसका पहले Allahabad नाम हुआ करता था। prayagraj या Allahabad जो है दोस्तों ये भी आपका गंगा नदी के किनारे पड़ता है। वैसे Allahabad जो है दोस्तों, अगर हम Allahabad की बात करें, इस लोकेशन जो कि यूपी के अंदर है, तो यहाँ पे ऊपर से गंगा नदी आती है और नीचे से यहाँ से अगर आप देखेंगे यमुना नदी आकर के मिलती है। और माना जाता है कि पौराणिक काल की सरस्वती नदी का भी यहाँ संगम होता था। तो prayagraj के अंदर वैसे माना जाए तो तीन नदियों का जो है संगम है। अभी प्रॉपर में अगर आप कहें तो गंगा यमुना का जो संगम है वो prayagraj में देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा दोस्तों Ujjain, Ujjain जो है यह आपका शिप्रा नदी के किनारे, ये आपको पता है मध्य प्रदेश के अंदर पड़ता है Ujjain आपका शिप्रा नदी के किनारे है। कुंभ की एक लोकेशन यहाँ है। इसके अलावा अगर हम एक और कुंभ की बात करें तो वो आपका Nashik में लगता है दोस्तों। Nashik है आपका महाराष्ट्र के अंदर, Nashik है आपका महाराष्ट्र के अंदर और गोदावरी नदी के किनारे जो है ये इलाका आपका पड़ता है। तो इस तरीके से अगर आप कहें तो ये चार कुंभ जो हैं हमारे भारत के अंदर जो लगते हैं महापर्व, उनकी लोकेशंस ये रही दोस्तों। तो हर बारह साल में आपका कुंभ लगता है और छः साल में आपका अर्ध कुंभ लगता है। Haridwar, Allahabad, Ujjain और Nashik. तो अब Allahabad ना कह करके हम क्या कहेंगे, prayagraj कहेंगे दोस्तों, ये आपको याद रखना है। चलिए इस तरीके से कुछ काफ़ी ज़्यादा भीड़ जो है वो दिखाई देती है दोस्तों कुंभ के अंदर, चाहे कुंभ कहीं भी हो। खगोल गणनाओं की बात करें दोस्तों तो ये मकर संक्रांति का जो दिन है उस दिन से यह प्रारंभ होता है। बाकी बहुत ज़्यादा आपको इसके बारे में नहीं पढ़ना है, आप चाहें तो यहाँ पे पॉज करके आप इसके बारे में जो आ, हमारे वैदिक जो धर्म ग्रंथ हैं वो क्या कहते हैं वो आप यहाँ पढ़ सकते हैं। बाकी जो है आ, अगर मान्यताओं की बात करें दोस्तों तो यहाँ स्नान का काफ़ी ज़्यादा महत्व है। यहाँ स्नान करने से माना जाता है कि ये साक्षात स्वर्ग दर्शन के समान है और आपको पता ही है कि हिंदू धर्म में बहुत ही ज़्यादा महत्व है इसका। इसके अलावा बात करें अर्ध कुंभ का मतलब होता है आपका आधा, इसीलिए क्या होता है हर छः वर्षों में यहाँ अर्ध कुंभ का भी आयोजन होता है। चलिए Haridwar की बात करें तो जो पिछला कुंभ हुआ है दोस्तों वह उन्नीस सौ अट्ठानबे के अंदर हुआ, 1998 में हुआ था Haridwar के अंदर जो है वो पिछला कुंभ हुआ। उसके बाद 26 जनवरी और जो है 14 मई तक 2004 के अंदर यहाँ फिर अर्ध कुंभ चला था। ध्यान से सुनते रहिएगा, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे का जो कुंभ देख रहे हैं आप, ये कुंभ uttarakhand बनने से पहले का कुंभ है जो Haridwar के अंदर हुआ था। फिर 2000 के अंदर uttarakhand बना, फिर 26 जनवरी से 14 मई 2004 तक अर्ध कुंभ चला Haridwar के अंदर। तो ये ऐसा पहला अवसर था दोस्तों जब uttarakhand बन चुका था और उसके बाद uttarakhand के अंदर कुंभ हुआ था या अर्ध कुंभ हुआ था। फिर 14 अप्रैल से 2004 को पवित्र स्नान का सबसे शुभ दिन इस दौरान माना गया था। उसके बाद फिर आपको पता है 2004 के 14 मई 2004 तक अर्ध कुंभ लगा था। उसके बाद अगर आप 2010 में देखेंगे तो फिर आपको कुंभ देखने के लिए जो है वो मिलेगा। फिर जो अगली डेट थी वो 2022 की होनी चाहिए थी, ऑब्वियस सी बात है 2022 की होनी चाहिए थी, लेकिन जो हिंदू पंचांग हैं, कैलेंडर्स हैं, उनके हिसाब से 2021 में जो है वो बारह साल पूरे होते हैं, तो इस वजह से अभी जो है वो कुंभ यहाँ चल रहा है। ज्योतिषी महत्व के बारे में आप चाहें तो यहाँ बिल्कुल पढ़ सकते हैं दोस्तों।
और बाकी आपको जो है अपना हिंदू धर्म के अंदर इस त्यौहार के महत्व के बारे में हम बता चुके हैं। अर्ध कुंभ, कुंभ सभी में बहुत बड़ी संख्या में लोग जाते हैं और बहुत ही बड़ा त्यौहार है, विश्व का सबसे बड़ा त्यौहार भी कह सकते हैं आप। कुछ विशेष दिन जिसमें आप सुनते होंगे शाही स्नान हुआ, ये है वो है, तो मकर संक्रांति, पौष पूर्णिमा, एकादशी, मौनी अमावस्या, वसंत पंचमी, रथ सप्तमी, माघी पूर्णिमा और भीष्म एकादशी या महाशिवरात्रि, ये काफ़ी बड़े त्यौहार इसके अंदर माने जाते हैं। इसके बारे में दो से तीन जो है दोस्तों पौराणिक कथाएं भी प्रचलित हैं। इसमें जो है सबसे ज़्यादा जो पौराणिक कथा है या जिसे माना जाता है, मान्य है, उसके हिसाब से जब समुद्र मंथन हुआ था दोस्तों, तो जब समुद्र मंथन हुआ तो आपको पता है देवता और दानव दोनों ने जो है समुद्र को मथा और वहाँ से अलग अलग तरीके से आपके क्या निकले, अलग अलग रत्न निकले, उसी में अमृत भी निकला, विष भी निकला, है ना। और इस तरीके से वहाँ क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा जो है समुद्र मंथन से चीज़ें मिली, है ना। तो इसी के अंदर बात की जाए दोस्तों तो क्षीर सागर जो सागर था उसका मंथन किया गया और भगवान विष्णु जी ने कूर्म अवतार लिया था, एक तरीके से आप कहें कछुए का कच्छप अवतार लिया था। और शेषनाग जो हैं उनसे एक जो है मंदरांचल पर्वत जो है उसका क्षीर सागर का मंथन जो है उससे किया गया था। अब इसमें हुआ क्या कि जैसे ही अमृत निकला था तो अमृत जो है वो इंद्रपुत्र जयंत ने पकड़ा और वो आकाश में उड़ गए। इसी दौरान जो दैत्य हैं उन्होंने उनका पीछा किया। तो दैत्य गुरु शुक्राचार्य और देवगुरु Brihaspati को माना जाता है, ये आपको पता होगा। तो जब दैत्यों ने अमृत को वापस पाने के लिए जयंत का पीछा किया और रास्ते में काफ़ी ज़्यादा जो है इस पर बहस भी हुई, लड़ाई हुई उनके बीच में, और बीच रास्ते में ही जयंत को जो है वो पकड़ लिया गया। अब पकड़ लिया गया है तो अब अमृत कलश पर अधिकार के लिए लड़ाई होगी। तो लगभग बारह दिनों तक युद्ध चला दोस्तों। अब ध्यान से सुनिएगा, ये जो बारह दिनों तक युद्ध चला है यह बारह दिन देवताओं के हैं, इसीलिए माना जाता है कि देवताओं का एक दिन हमारे एक वर्ष के बराबर है। तो देवताओं का बारह दिन मतलब इंसान के जो हमारी ह्यूमन बॉडी है, ह्यूमन ईयर है, उसमें बारह वर्ष का हो गया, ठीक है। अब देखिए तो इस युद्ध के दौरान क्या हुआ, चार जगहों पर अमृत की बूंदें गिरी थी, एक प्रयाग में, एक Haridwar में, एक Ujjain में और एक Nashik में। इसीलिए इन चार जगहों पर ही क्या मनाया जाता है, कुंभ मनाया जाता है। तो अगर आप सामान्य सी भाषा में समझेंगे तो समुद्र मंथन से निकले हुए अमृत को जो है उसकी चार बूंदें जिन जगहों पर गिरी उन्हीं जगहों पर क्या मनाया जाता है, कुंभ मनाया जाता है। तो बारह दिन का युद्ध हुआ तो वो मनुष्यों के लिए तो बारह वर्ष हो गए, तो इसीलिए कुंभ भी क्या होता है, बारह वर्ष में होता है। और इसके अलावा कुंभ भी बारह होते हैं दोस्तों, आपको पता होना चाहिए। चार कुंभ आपके पृथ्वी पर होते हैं। ऐसा माना जाता है कि जो बाकी के आठ कुंभ बच गए वह केवल देवलोक में होते हैं और उन्हें केवल देवता जो हैं वही प्राप्त कर सकते हैं। चलिए ये तो मान्यताओं की बात रही, बाकी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं थोड़ा बहुत इसके बारे में, क्योंकि अब ये ज़रूरी है कि जब आप धार्मिक विषय पर आप बात कर रहे हैं तो उससे संबंधित कुछ चीज़ें जो हैं यहाँ पर रखी गई हैं, जो खासकर ज्योतिष वगैरह या इन चीज़ों के बारे में देखते हैं वो यहाँ पर इसके बारे में देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों कुंभ से संबंधित कुछ ऐतिहासिक तथ्यों की। तो इतिहासकार एस बी राय ने जो है एक अनुष्ठानिक नदी स्नान को सिद्ध किया था और ये कहा था कि बहुत पहले यानी दस हज़ार ईसा पूर्व जो है उन्होंने ये सिद्ध किया था कि दस हज़ार ईसा पूर्व यहाँ नदी स्नान हुआ करता था। वैसे अगर मान्य मतों की बात करें तो बौद्ध जो धर्म ग्रंथ हैं उनमें जो है नदी मेलों की उपस्थिति दिखाई गई है 600 ईसा पूर्व। और सम्राट चंद्रगुप्त के दरबार में जो है एक यूनानी दूत जो थे उन्होंने भी इस मेले के बारे में बताया है लगभग 400 ईसा पूर्व, यानी कि काफ़ी पहले जो है इन मेलों के बारे में जिक्र आ चुका है। यहाँ की रॉय जो है वो ये भी मानते हैं कि जो अभी आजकल जो मौला मेला चलता है जिस तरीके का, वो 300 ईसा पूर्व से जो है वो स्टार्ट हो गया था और वही अमृत गिरने के बारे में ही इसमें भी बात होती है। बाद में फिर धीरे धीरे जो है अखाड़े बनते गए और धीरे धीरे सबसे पहले जो है वो आगम अखाड़े की स्थापना हुई और धीरे धीरे अलग अलग अखाड़े जो हैं वो बनते रहे। अभान नामक जो प्रारंभिक अखाड़ा था उसका लिखित प्रतिवेदन भी दोस्तों आपको पाँच सौ सैंतालीस ईस्वी का ही मिल जाएगा। इसके बाद अगर आप देखें तो चीनी यात्री ह्वेनसोंग जो है वो भी भारत आए थे हर्षवर्धन के समय। तो हर्षवर्धन के समय में जो कुंभ आयोजित हुआ था सन छः सौ ईस्वी में, उसमें ह्वेनसोंग ने भी स्नान जो है वो किया हुआ था। नौ सौ चार में अगर आप देखें तो जिसका नाम आप बहुत सुनते होंगे निरंजनी अखाड़ा और जूना अखाड़ा, इनका गठन जो है देखिए बहुत पहले हो चुका था। नौ सौ चार और ग्यारह सौ छियालीस से यह दोनों अखाड़े जो हैं वह अस्तित्व में हैं। इसके अलावा तेरह सौ अट्ठानबे में जो Haridwar महाकुंभ है उसमें एक बहुत ही बड़े स्तर पर नरसंहार देखने के लिए मिला था। जो तैमूर हैं उनके द्वारा जो है ये नरसंहार जो है वो किया गया था। इसके अलावा बात करें दोस्तों तो मधुसूदन सरस्वती और दसनामी व्यवस्था की जो लड़ाका इकाइयाँ हैं, यानी कि जो संत समाज के अंदर अपनी लड़ाका इकाइयाँ होती हैं, उनका गठन भी शुरू किया गया। इसके अलावा अगर आप देखेंगे दोस्तों तो फ्रांसीसी यात्री तर्वेनिये जो हैं वह भारत आए और 12 लाख से ज़्यादा हिंदू साधु जो हैं वह थे, ऐसा उन्होंने बताया 1684 के आसपास। फिर दोस्तों अगर आप देखें तो Nashik के अंदर शैव और वैष्णव संप्रदायों में संघर्ष हुआ, साठ हज़ार लोग यहाँ मरे सोलह सौ नब्बे में। फिर 1760 में शैव और वैष्णवों के बीच Haridwar के कुंभ में भी संघर्ष हुआ, 1800 से अधिक लोगों की मृत्यु यहाँ भी हुई। फिर 1820 का जो Haridwar का कुंभ था उसमें भी भगदड़ देखने के लिए मिली थी, 430 लोगों की मृत्यु उसमें भी हुई थी। इसके अलावा दोस्तों कुंभ से संबंधित जो तथ्य हैं उसमें आपको अभी वर्तमान के जो कुंभ है उसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, सिर्फ इतना देखना है कि कोविड की वजह से ये थोड़ा सा स्पेशल हो जाता है, तो ये इसके बारे में आपको थोड़ी बहुत जानकारियाँ होनी आवश्यक है कि कुंभ कैसे होता है, क्यों होता है, उसके बारे में ऐतिहासिक तथ्य तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, तो कुछ बहुत अगर आप याद कर पाएँ तो बहुत अच्छी बात है। बेसिकली आपको कुंभ के बारे में और उसकी लोकेशन जो है वो कहाँ कहाँ होता है ये आपको पता होना चाहिए। दोस्तों इसके अलावा अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो आप फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और व्हाट्सएप के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। हमारे ग्रुप की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, टेलीग्राम लिंक भी आपको मिलेगी। आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करके रोज़ होने वाले क्विजेस में भी ज्वाइन करना है। बाकी व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के बाद आप देख सकेंगे कि आपको फ्री में पढ़ने के लिए बहुत कुछ हमारे इस व्हाट्सएप ग्रुप से ही मिल जाता है। तो दोस्तों इसी के साथ करते हैं आज की वीडियो को द एंड. होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। So thank you, till next video.